सो दोस्तों फाइनली मैं पहुंच गया हूं Durian Fruit है उसके बागान के अंदर, यानी यहां पर जितने भी आपको चारों तरफ मेरे पेड़ दिखाई दे रहे हैं इन सब पर डूरियन लगे हुए हैं। और ये दिखने में कुछ ऐसा होता है, बहुत ही ज़्यादा कांटे होते हैं, देख रहे हो कितना नुकीला है। यहाँ पर जो सबवे है यानी मेट्रो वगैरह हो गया या फिर जो होटल्स है उसमें ले जाना बिल्कुल भी अलाउ नहीं है, टोटली वैन अगर लेकर जाते तो फाइन लगता है आपके। दुनिया का सबसे महंगा जो डूरियन बिका था वो बिका था $48,000 का, यानी लगभग लगभग 38,40,000 रुपये का बिका था। तो आप देख सकते हो इसका वर्ल्ड रिकॉर्ड नाम है। नमस्कार दोस्तों, इस वक्त मैं Thailand में हूं और एक अगला साइकिल टूर स्टार्ट करने वाला हूं कुछ दिन में। इस वक्त जहां पर हूं ये है साउथ Thailand और यहां मैं जहां रुका हूं इस घर के अंदर स्टे कर रहा हूं। थाई लोगों के घर कुछ दिखने में ऐसे होते हैं। अभी मैं आपको लेकर जा रहा हूं एक ऐसी जगह पर जहां पर डूरियंस के बागान हैं बड़े बड़े, यानी एक डूरियन अगर आपके पास 50 से 100 पेड़ हैं तो लगभग आप साल के 2 करोड़ इंडियन रुपीज़ कमाओगे। इस व्लॉग में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि Thailand का किंग ऑफ फ्रूट्स यानी जो Durian Fruit है वो कितना महंगा बिका था और कितना दिखने में कैसा होता है, उसकी स्मेल कितनी भयानक होती है, वो सारी चीज़ दिखाऊंगा। यानी ये यहाँ का थाई घर है, कुछ दिखने में ऐसे होते हैं। इनके ऊपर ये टिन वगैरह लगा के रखते हैं, अपने जैसे ईंटों के नहीं होते हैं, बहुत ही पतली दीवार होती है और बारिश ज़्यादा होती है तो इनका ढलान इस तरह का होता है तो नीचे पानी गिर जाता है। इस तरफ आपको जो पेड़ नज़र आ रहे हैं वो सारे मैंगोस्टीन के हैं, यानी जो Durian है उसको किंग ऑफ फ्रूट्स कहा जाता है और जो मैंगोस्टीन है उसको क्वीन ऑफ फ्रूट्स कहा जाता है। सो दोस्तों फाइनली मैं पहुंच गया हूं जो Durian Fruit है उसके बागान के अंदर, यानी यहां पर जितने भी आपको चारों तरफ मेरे पेड़ दिखाई दे रहे हैं इन सब पर डूरियन लगे हुए हैं। ये Durian Fruit को Thailand में फलों का राजा बोला जाता है। और ये दिखने में कुछ ऐसा होता है, बहुत ही ज़्यादा कांटे होते हैं, देख रहे हो कितना नुकीला है, तो इसको आप ऐसे हाथ में उठा नहीं सकते हो, बहुत ज़्यादा आपको चुभ जाएंगे। और इसको वर्ल्ड स्मेलेस्ट फ्रूट बोला जाता है, दुनिया का सबसे ज़्यादा बुरी सुगंध देने वाला, बुरी दुर्गंध देने वाला फ्रूट है। आप देख सकते हैं कितने सारे लगे हुए हैं। सो ये जो है ये सारे आप जो ऊपर दिख रहे हैं जितने भी आपको, सारे के सारे Durian Fruit हैं। और ये जब पक जाता है तो बहुत बड़ा हो जाता है साइज में, और ये टूट ना जाए इसको इसलिए यहाँ के लोग इससे होल्ड करके रखते हैं। यानी अगर आप यहाँ पर ये पका हुआ लगा हुआ है तो आप रोड से जा रहे हो तो आपको दूर से ही सुगंध आ जाएगी कि भाई यहाँ पर डूरियन पड़े हुए हैं जो पूरे राइप हो चुके हैं, पूरे पक चुके हैं वो वाले। इसलिए इसको यहाँ पर जो सबवे है यानी मेट्रो वगैरह हो गया या फिर जो होटल्स है उसमें ले जाना बिल्कुल भी अलाउ नहीं है, टोटली वैन अगर लेकर जाते तो फाइन लगता है आपके ऊपर, क्योंकि बहुत ही बुरी दुर्गंध देता है और लोगों को इसकी दुर्गंध पसंद नहीं है। लेकिन लोग यहाँ पर इसको खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। जितने भी आप डूरियन देख रहे हो, मोन्टोंग करके एक वैरायटी है, उस वैरायटी के डूरियन लगे हुए हैं। दुनिया का सबसे महंगा जो डूरियन बिका था वो बिका था $48,000 का, यानी लगभग लगभग 38,40,000 रुपए का बिका था। तो आप देख सकते हो इसका वर्ल्ड रिकॉर्ड नाम है और वो था कानियान वैरायटी का, जो कि Thailand में पाया गया था और उससे महंगा अभी तक कोई डूरियन नहीं बिका। तो सोच सकते हो 38,40,000 कितने रुपए होते हैं। और यहाँ जो साउथ Thailand में जो डूरियन होता है उसको ये चाइना एक्सपोर्ट करते हैं, यानी चाइनीज लोग इसको खाना बहुत पसंद करते हैं। चाइना में जो मोन्टोंग है वो चाइना एक्सपोर्ट होता है और ये हेल्थ के लिए काफ़ी ज़बरदस्त होता है, इसलिए इसको लोग ज़्यादा खाते हैं और काफ़ी स्वाद भी लगता है। लेकिन मैंने ट्राई किया था, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था, क्योंकि उसके बाद ऐसा लगता है कि जैसे आप उल्टी कर दोगे, उसकी स्मेल काफ़ी दिनों तक जाती नहीं है, आपके मुंह में रहती है, तो आपको 2-3-4 बार ब्रश करना ही पड़ता है। सो ये देखो भाई, ये सारे के सारे बड़े बड़े डूरियन के पेड़ हैं। अब अगर बात करी जाए इसका ख्याल कैसे रखा जाता है, तो आप देख रहे होंगे इनके चारों तरफ इन्होंने नल से लगा रखे हैं, फुहारे से, डायरेक्ट पानी नहीं डाला जाता, ये फुहारे से इनसे पानी निकलता है, इनके ऊपर जाता है। जैसे कि अगले वाले डूरियन पेड़ के पास लेके जाता हूँ, देख रहे होंगे ये जो यहाँ का ओनर है इसके पास कम से कम भी 100 पेड़ दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरीके से इन्होंने तो 2 ही नल लगा रखे हैं, लेकिन मैं कई सारे डूरियन के प्लांटेशन में गया था तो वहाँ 4-4 नल लगाकर इसमें स्प्रे किया जाता है, अपने जो फुहारे होते हैं ना उस तरीके से। तो ये देखो भाई कैसे डूरियन लगे हुए इस तरफ, इस तरफ, ऊपर की तरफ, चारों तरफ ऊपर तक नजर आ रहे होंगे। ऊपर चढ़ के इनको बांधना भी पड़ता है एक दूसरे से ताकि ये नीचे ना गिर जाए। Thailand में मेनली तो लोग यहाँ पर सी फूड खाते हैं, यानी नॉन वेज हो गया एक तरीके से। बट एक चीज़ है कि यहाँ पर चावल भी होते हैं, लेकिन खेतों में लोग चावल ना लगाकर यहाँ पर लगाते हैं फ्रूट्स, ताकि वो अच्छी खासी इनकम कर सकें। 1-2 साल के अंदर अंदर ही जब ये बड़े हो जाते हैं तो कई सारे फ्रूट्स ऐसे हैं जो जल्दी देने लग जाते हैं। और ये तो छोटा सा पेड़ होता है उसी के लगने स्टार्ट हो जाता है और काफ़ी बड़े बड़े पेड़ों तक लगता है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि यहाँ का जो ओनर है उसके पास लगभग 100 से 150 पेड़ हैं इस बागान के अंदर। और गेस करो कितने रुपए कमाता होगा इस डूरियन प्लांटेशन से, इस डूरियन के बागान से वो हर साल 5 मिलियन थाई बाट कमाता है, 50 लाख थाई बाट कमाता है। इंडियन रुपीज़ में बात करी जाए तो कम से कम भी 1.5 करोड़ रुपए हर एक साल का बता रहा हूँ। बाकी ये 10 मिलियन तक पहुंचा था, लेकिन कम से कम तो 5 मिलियन कमा ही लेता है। तो सोच के देखो वो साल के अंदर 2 करोड़ 2.5 करोड़ रुपए इन पेड़ों से कमाता है, तो वो चावल लगाकर क्या ही कमा लेगा। इसलिए वो लोग ये करते हैं। और कुछ कुछ डूरियंस होते हैं उनको ये तोड़ भी देते हैं जो अच्छी शेप के नहीं होते हैं। ये देखो आप, ये तोड़ कर नीचे गिरा रखे हैं, यानी कुछ तो जड़ जाते हैं और कुछ इनको तोड़ देते हैं। अब अगर एक और मैं बात बताऊं इसके बारे में, वो ये है कि यहाँ पर इसको ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपको ये नहीं लगाना आता कैसे ग्रोथ होती है, क्या क्या होता है, तो इसका आपको लगाने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि इसमें कई सारी बीमारियां भी पैदा हो जाती हैं। तो उसको बचाने के लिए इसमें केमिकल्स डाले जाते हैं। तो ये लोग क्या करते हैं कि जो वर्कर्स हैं वो हायर करते हैं और वो इनका पूरा ख्याल रखते हैं, इनको बांधना वगैरह ये सब करना, तो ये काफ़ी ज़रूरी है। और यहाँ पर हर साल लोग आते हैं और यहाँ पर काम करते हैं और पैसे कमाते हैं अच्छे खासे। अब यहाँ पर इसकी किलो में बात की जाएगी, अपने अगर रुपए में अगर नॉर्मल अगर हम लेना चाहते हैं तो ये मिलेगा हमें 700 से 800 रुपये किलो। अगर अच्छी शेप का है, अच्छा वैरायटी का है, तो कम से कम 700-800 रुपये किलो से स्टार्ट होकर ये 10,000, 20,000, 30,000, वो डिपेंड करता है। यहाँ का जो राजा है रामा 10, उसको डूरियंस बहुत पसंद है, तो वो यहाँ से डूरियंस खरीदते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा महंगे भी होते हैं और अच्छे होते हैं। हम लोगों को भी अगर इंडिया में पैसे कमाने हैं तो मुझे लगता है कि जो पेड़ लगा देते हैं फ्रूट्स के, उसमें ज़्यादा कमाई है। तो बहुत सारी चीज़ हम घर पर लगा सकते हैं और उससे पैसे अच्छी खासी इनकम की जा सकती है। एक डूरियन है उसका जो वेट है वो लगभग लगभग 3 से 4 किलो होता है। और अब मैं दिखाता हूँ एक पेड़ पर कितने सारे डूरियन लग सकते हैं। ये पेड़ की डाली देखो नीचे झूल रखी है, यानी इन पर हर एक जगह पर डूरियन लगे हुए हैं। ऊपर आपकी नजर जा रही है तो देख सकते हैं कितने ज्यादा डूरियन हर एक पेड़ पर लगे हुए हैं। तो अभी मैं निकलता हूँ यहाँ से, क्योंकि यहाँ स्टार्ट हो गई बारिश और बारिश में भीगना नहीं है।